Hello hello one, this is CA Jyoti Garg. कैसे हैं आप सब? हाँ जी सर, हाँ जी सर, हम आज की क्लास में कवर करेंगे। बेटा देख, हम ना पहले ही ना, हम पहले आठ चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो में आपके लिए डाल चुकी हूँ। हमारे पास नाइन से लेकर थर्टीन तक एक पांच चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और पड़े स्टडी मेट के। तो हम जो कंटेंट कवर करने वाले हैं आज की क्लास में वो हमारा ये रहेगा, हम चैप्टर नंबर नाइन से लेकर चैप्टर नंबर टेन तक के जितने भी स्टडी मेट के क्वेश्चन हैं वो कवर करेंगे। राइट सर, चलिए बेटा स्टार्ट करूंगी आपके चैप्टर नंबर टेन के साथ। आप मुझे बोलोगे मैम आपने तो बोला था नाइन टू थर्टीन है, तो टेन से साथ शुरू कर रहे हो, क्या हुआ नाइन्थ नहीं करवाओगे? आपको क्या लगता है आपकी मैम छोड़ देगी? नहीं बेटा देख, नाइन चैप्टर भी कवर करेंगे, बस स्टार्ट मैं टेंथ से कर रही हूँ because this is the one of the very important chapter. अब जैसे ही मैंने ये बात बोली, मुझे पता है आप इतने नालायक हो गए, आप बोलोगे अच्छा मैम बाकी चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है या चैप्टर नंबर नाइन इंपॉर्टेंट नहीं है। बेटा देख, चैप्टर नंबर नाइन भी इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर टेन को मैं बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए बोलती हूँ, तुम्हें पता है चैप्टर नंबर नाइन के अंदर से पंद्रह नंबर का आ जाता है, चैप्टर नंबर टेन के अंदर से दस से बारह नंबर का आ जाता है। लेकिन तुम्हें पता है chapter number one is very scoring chapter, मतलब ऑडिट में बहुत रेयर ऐसा कोई टॉपिक होता है जिसके अंदर भैया तुमने जो क्वेश्चन दिया जिसमें तुम्हें पूरे के पूरे नंबर मिल सकते हैं, ठीक है। तो company audit is a chapter जो बहुत ईजी है, बहुत स्कोरिंग है, तो मेरे लिए this is very much important. मैं हर बच्चे को बोलूँगी कि सर कंपनी ऑडिट का कोई भी टॉपिक छोड़ के मत जाना, it's very important and very scoring, है ना। तो चैप्टर नंबर टेन के साथ शुरू कर रही हूँ, जल्दी से इसके क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। अरे एक सेकेंड, हाँ जी सर, पहला क्वेश्चन है, शिफ्ट कर दूं क्या नोट्स पे, इजी रहेगा आप लोगों के लिए। पहला है, an auditor purchase goods worth five lakh fifteen hundred on credit. अच्छा जी, सीए ने पाँच लाख पंद्रह सौ रुपये की गुड्स क्रेडिट पे खरीदी है कंपनी से। Being the audited by him, the company allow him one month credit period which is the normally allowed to all non customers comment. Sir अच्छा ठीक है, अच्छा क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले ज़रा ये देख लेते हैं कि कंपनी ऑडिट के क्वेश्चन किस तरीके से लिखोगे। सर तीन लेवल में लिखना। सबसे पहले अगर केस स्टडी का क्वेश्चन है ना, सबसे पहले प्रोविजन लिखना कि भैया ये क्वेश्चन किस प्रोविजन के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे हमारा केस किस चीज़ के बारे में है कि भैया जो सीए है उसने पाँच लाख से ऊपर का क्रेडिट पे गुड्स खरीद रखा है, तो कमेंट करो इस पे। भाई देख, ये वाला प्रोविजन किसके बारे में बात कर रहा है, तुम्हारा सेक्शन 141 जो बात करता है एलिजिबिलिटी एंड नॉन एलिजिबिलिटी के बारे में, कि ये CA as a auditor appoint होने के लिए एलिजिबल है कि नहीं है उस कंपनी में, ठीक है। अभी ये आ, कौन सा सेक्शन बात करता है, 141। 141 में लिखा हुआ है कि अगर पर्सन या उसका पार्टनर या उसका रिलेटिव कंपनी के अंदर, होल्डिंग कंपनी के अंदर, सब्सिडरी के अंदर, एसोसिएट के अंदर या होल्डिंग की सब्सिडरी के अंदर फाइव करोड़ फाइव लाख से ज़्यादा का इंडेप्ट रखता है तो वो उस कंपनी के अंदर एज ए ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकता, राइट राइट सर। और हमारे केस में तो सीए ने कितना का गुड्स क्रेडिट पे ले रखा है सर, पाँच लाख पंद्रह सौ रुपये, ठीक है, मतलब मोर देन फाइव लाख। तो क्या वो auditor as a auditor appoint हो सकता है? नहीं सर। इसको प्रेजेंट कैसे करके आना है सर, सबसे पहले प्रोविजन समझा के आना, ठीक है, कि as per the section 141 of the companies act this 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 this, ठीक है। फिर उसके बाद फैक्ट लिख के आना इन अ गिवन केस, मतलब आपके क्वेश्चन में क्या दिया गया है, लास्ट में कंक्लूजन लिख के आना, समझ पाए। सबसे पहले प्रोविजन लिख के आओगे कि ये क्वेश्चन किस प्रोविजन से रिलेटेड बात कर रहा है, दूसरा फैक्ट लिख के आओगे कि हमारा केस क्या है, थर्ड कंक्लूजन लिख के आओगे कि भैया इस फैक्ट के बेसिस पे, इस प्रोविजन के अकॉर्डिंग क्या कंक्लूड किया, ठीक है। तो हमारा कंक्लूजन क्या आएगा सर, हम यहाँ पे एज ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकते, ठीक है, we are because we are not eligible, right sir. Next है Ram and Hanuman associate chartered accountant. अच्छा, फर्म का राम है Ram and Hanuman associate chartered accountants in practice have been appointed as a statutory auditor of Krishna Limited for the accounting year 17-18. Mr. Hanuman, okay, मतलब पार्टनरशिप फर्म का एक partner, hold 100 equity shares of Shiva Limited, ठीक है sir, a subsidiary company of Krishna Limited. Comment, ये कहाँ से कम, आ, ये वाला क्वेश्चन कहाँ से रिलेट करता है, कौन से प्रोविजन के बारे में बात करना चाह रहे हैं, सेक्शन 141 क्वालिफिकेशन के बारे में, वही अगेन यहाँ पे क्या है सर, सर एक वन आपका सेक्शन 141 के अंदर क्या लिखा हुआ है कि अगर कोई पर्सन या उसका रिलेटिव या उसका पार्टनर कंपनी के अंदर, होल्डिंग के अंदर, सब्सिडरी के अंदर या एसोसिएट के अंदर या होल्डिंग की सब्सिडरी के अंदर सिक्योरिटी हेल्ड करता है तो वो उस कंपनी के अंदर आप एज ए ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकते। हाँ, रिलेटिव के लिए एक लिवरेज है कि रिलेटिव चाहे तो एक लाख तक की फेस वैल्यू का सिक्योरिटी हेल्ड कर रखा है, लेकिन यहाँ पे किसने हेल्ड करके रखी हुई है सर, <coughs> हमारे केस में तो पार्टनर नहीं ले रखे हैं, तो पार्टनर तो हेल्ड नहीं कर सकते, एक शेयर भी हेल्ड नहीं कर रखा, यहाँ तो 100 शेयर्स हैं, ठीक है सर। तो आप क्या करोगे, प्रोविजन बता के आओगे कि sir as per the section 141 कोई भी पर्सन, उसका रिलेटिव या पार्टनर, कंपनी, उसकी होल्डिंग सब्सिडरी, एसोसिएट या फिर होल्डिंग, अ, की सब्सिडरी कंपनी के अंदर सिक्योरिटी हेल्ड नहीं कर सकता। अगर सिक्योरिटी हेल्ड करते हैं तो डिस्क्वालीफाइड हो जाएँगे, राइट सर। एंड रिलेटिव्स के लिए एक प्रोविजन है कि वो 1 लाख तक की फेस वैल्यू के शेयर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो मिस्टर शिवा हैं, और सॉरी जो मिस्टर, अ, हनुमान है वो पार्टनर हैं, तो वो नहीं होल्ड करके रख सकते। तो इस केस के अंदर Hanuman, uh, Ram and Hanuman associate is not eligible for appointment as a auditor, right sir, ठीक है सर। नेक्स्ट है MD, Managing Director of PQR Limited, himself want to appoint Shri Ganpati, a practicing chartered accountant, as a first auditor of a company. Comment on the proposed action of the MD. अब एक बात बताओ, <clears throat> फर्स्ट ऑडिटर कौन अपॉइंट करता है sir? In case of the non government company first auditor appoint करने का पावर किसके पास होता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। 30 दिन के अंदर, जिस दिन कंपनी का रजिस्ट्रेशन हुआ उसके 30 दिन के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करते हैं। वो नहीं कर पाते तो मेंबर्स करते हैं 90 डेज में, राइट। लेकिन यहाँ पे एमडी क्या कह रहा है, ओ भाई मैं ही अपॉइंट कर दूँगा। सर एक्ट में जब लिखा है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेंगे तो क्या एमडी के करने से काम चल जाएगा? नहीं सर। तो यहाँ पे जो एमडी करना चाह रहा है इट्स नॉट वैलिड। कौन सा सेक्शन है सर? सेक्शन 139, राइट सर। नेक्स्ट है under what circumstance the retiring auditor can not be reappointed. किस किस केस में जो ऑडिटर रिटायर हो रहा है वो रीअपॉइंट नहीं हो सकता। मतलब अभी आप मान लीजिए आप 21-22 के लिए ऑडिटर थे, आप रिटायर हो गए, तो नेक्स्ट ईयर 22-23 के लिए क्या आपको रीअपॉइंट कर सकते हैं? यस सर, कर सकते हैं। लेकिन कुछ केस के अंदर रिटायरिंग ऑडिटर फिर से अपॉइंट नहीं हो सकता। ऐसे कौन-कौन से केस हैं सर? जर्नली <coughs> या सर, या तो जो ऑडिटर है जो रिटायर हो गया, अगर वो डिस्क्वालीफाइड हो जाए एज पर द 141 के अकॉर्डिंग तो उसको रीअपॉइंट नहीं कर सकते, सिंपल है सर। या फिर जो ऑडिटर है वो खुद बोल दे कि भैया मेरा विलिंगनेस नहीं है यहाँ पर रीअपॉइंट होने का, मुझे वापस काम नहीं करना, तो उसको नहीं कर सकते। या तो वो खुद बोल दे, या फिर मेंबर्स बोल दे कि सर हम इसे अपॉइंट नहीं कर रहे, या फिर मेंबर ये बोल दे कि सर हम मिस्टर राम की जगह मिस्टर श्याम को अपॉइंट करना चाहते हैं, राइट, बात समझ में आए? या तो शेयर होल्डर ये बोल दे कि हमें इसको अपॉइंट नहीं करना, या फिर वो बोल दे कि सर हम किसी और पर्सन को अपॉइंट करना चाहते हैं, राइट। तो इन सारे केसेस के अंदर जो रिटायरिंग ऑडिटर है वो रीअपॉइंट नहीं हो सकता। क्लियर सर, बात समझ में आई? चलिए नेक्स्ट है डिस्कस द फॉलोइंग। क्या क्या? पहला है ceiling number of an audit in a company to be accepted by an auditor. Ceiling number sir आपका सेक्शन 141 सबसेक्शन 3 का क्लोज जी बात करता है सीलिंग नंबर के बारे में कि भैया मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑडिट कोई सीए फर्म या कोई भी ऑडिटर कितने ले सकती है। ठीक है, एक लिमिट बनाई हुई है कंपनी ऑडिट के अंदर कि एक सीए मैक्सिमम, एक ऑडिटर मैक्सिमम कितने ऑडिट ले सकता है एक साल के अंदर। तो सर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक सीए मैक्सिमम 20 कंपनीज का ऑडिट ले सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। लेकिन हाँ, इस 20 कंपनीज के अंदर कुछ कंपनियां इंक्लूड नहीं होती। कौन कौन सी? डीपीएस प्राइवेट, डीपीएस मतलब डॉर्मेंट कंपनी, पी मतलब वन पर्सन कंपनी, ठीक है, एस मतलब स्मॉल कंपनी। एक तो ये कितने भी ले लो तुम्हारे 20 के अंदर काउंट नहीं होंगे। दूसरा प्राइवेट कंपनी, वो प्राइवेट कंपनी जिनका पेड अप कैपिटल 100 करोड़ से कम है, मतलब अगर 100 करोड़ हुआ तो वो 20 में काउंट हो जाएंगे, लेकिन अगर 99.99 करोड़ हुआ तो वो 20 में इंक्लूड नहीं होंगे। बात समझ पा रहे हो सर? मैक्सिमम कितनी ले सकते हैं? 20 कंपनी इंडिविजुअली एक सीए ले सकता है, लेकिन इन 20 के अंदर कौन कौन सी कंपनीज काउंट नहीं होंगी? Dormant company, one person company and small company. मतलब कितनी डॉर्मेंट ले लो, कितनी वन पर्सन कंपनी ले लो, कितनी स्मॉल कंपनी ले लो, कोई कुछ नहीं करेगा, 20 की काउंटिंग में नहीं आएंगी। उसके अलावा वो प्राइवेट कंपनी 20 की काउंटिंग में नहीं आएंगी जिनका पेड अप कैपिटल 100 सीआर से कम है। 100 सीआर है तो आ जाएंगी। बात समझ पा रहे हो सर? यहाँ पे मैंने बार बार बोला कि एक सीए, इसका क्या मतलब है सर? मान लीजिए कोई सीए की फर्म है जिसके अंदर 4 सीए है, तो चारों का ना ये 20 का काउंटिंग अलग अलग देखोगे, मतलब 4 मल्टीप्लाई बाई 20 हो गया, मतलब वो सीए फर्म मिला के 80 ऑडिट ले सकती है। तो हर इंडिविजुअल सीए का 20 का कैपेसिटी होता है। ठीक है सर, चलिए नेक्स्ट है filing of the casual vacancy of the auditor in respect of a company. एक कंपनी के केस में कैजुअल वैकेंसी को कौन फिल करता है? सर इस केस में आपको दोनों लिख के आने पड़ेंगे, गवर्नमेंट कंपनी के केस में कौन करता है, नॉन गवर्नमेंट के केस में कौन करता है, बिकॉज यहाँ पे ये नहीं बोला। ठीक है सर, अब कैजुअल वैकेंसी की अगर मैं बात करूं तो sir board of directors casual vacancy in case of the non government company board of director casual vacancy fill करते हैं। कितने दिन के अंदर? 30 दिन के अंदर। 30 दिन कहाँ से? जिस दिन से कैजुअल वैकेंसी अराइज हुआ है। ठीक है सर, यहाँ पे बस एक <coughs> एक डिफरेंस है, अगर रेजिग्नेशन की वजह से, मतलब ऑडिटर ने खुद ऑफिस छोड़ दिया उस वजह से कैजुअल वैकेंसी अराइज हुई है, तो इस केस के अंदर खाली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट नहीं करते, इस केस के अंदर मेंबर से अप्रूवल लेना पड़ेगा तीस, तीन महीनों के अंदर। जिस दिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किसी नाम को रिकमेंड करके अपॉइंट करेंगे उसके 3 महीने के अंदर मेंबर से अप्रूवल लेना पड़ेगा। ठीक है सर, बात समझ पाए? चलिए sir, in case of the government company CAG करता है 30 दिन के अंदर। 30 दिन कहाँ से? वही जहाँ से कैजुअल वैकेंसी अराइज हुई। सीएजी नहीं कर पाता तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करते हैं with in the 30 days. Clear, बात समझ पाए? चलिए सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a joint audit each joint auditor is responsible only for the work allotted to him. ये वाला क्वेश्चन किससे बिलोंग करता है? ये बात करता है हमारे एस ए 299 से, राइट सर। सर देखो एस ए 299 बात करता है जॉइंट ऑडिट के बारे में। जॉइंट ऑडिट मतलब कोई ऐसा ऑडिट जहाँ पे एक से ज़्यादा सी ए फर्म्स मिलके काम कर रही हैं, राइट। बेसिकली जितने भी बड़े क्लाइंट्स होते हैं वहाँ पे मान लीजिए रिलायंस को ऑडिट करने जा रहे हो तो एक सी ए फर्म कभी भी पूरे रिलायंस को ऑडिट कर ही नहीं सकती, तो इसलिए क्या करते हैं वहाँ पे जॉइंट ऑडिटर अपॉइंट किए जाते हैं, रिलायंस ही अपॉइंट करता है, ठीक है सर। अभी वहाँ पे क्या होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि भैया अब अगर दो तीन फर्म मिलके काम कर रही हैं तो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कि भाई कौन क्या काम करेगा, ताकि आगे आगे कॉन्फ्लिक्ट ना हो, इसलिए वो क्या करते हैं स्टार्टिंग में ना काम को डिवाइड कर लेते हैं। तो कुछ काम ऐसे होते हैं जिसके लिए मान लीजिए तीन सीए फर्म है तो वो इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल होंगी, लेकिन ऑडिट के अंदर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऐसे होती है जिसमें वो जॉइंटली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, मतलब अगर वो गड़बड़ होती है तो तीनों सीए फर्म उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगी जॉइंटली, ठीक है सर। अभी कौन कौन सी चीजें हैं देखो सर, जो काम डिवाइड कर दिया, जो काम डिवाइड कर लिया, ठीक है, मान लीजिए चार सीए फर्म मिलके ऑडिट कर रही हैं, ठीक है, काम कैसे बांटा, एक ने बोला कि इनकम हम चेक करेंगे, एक्सपेंडिचर हम चेक करेंगे, एसेट्स हम चेक करेंगे और लाइबिलिटी हम चेक करेंगे। तो भैया इनकम में कुछ भी प्रॉब्लम आया ऑडिट करने में तो इसके लिए ए रिस्पॉन्सिबल होगा, एक्सपेंडिचर में कोई प्रॉब्लम आए तो बी रिस्पॉन्सिबल होगा। मतलब जो काम डिवाइड हो गया है उनके लिए इंडिविजुअल फर्म रिस्पॉन्सिबल होंगी, बाकी इन सारे कामों के लिए वो सर्वली रिस्पॉन्सिबल है, मतलब जॉइंटली रिस्पॉन्सिबल है। कौन कौन से काम है, वो काम जो डिवाइड ही नहीं हुआ उसके लिए सारे रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, ऑब्वियस सर। उसके अलावा <clears throat> अगर कोई डिसीजन मिल के लेते हैं, जैसे कौन क्या काम करेगा ये भी तुम लोगों ने मिलके डिसाइड किया होगा, तो जो डिसीजन उन्होंने मिल के लिए हैं उन सब के लिए वो जॉइंटली रिस्पॉन्सिबल होंगे सर, राइट। उसके अलावा मान लीजिए चार सी ए फॉर्म थी, मिलके काम करी थी ए बी सी डी, ए को कुछ मैटर मिला, वो लेके आ गई सबके सामने कि भैया देखो ये वाले मैटर पे पर ध्यान दे लो, मुझे समझ नहीं आ रहा, और सबने मिलके उसके रिगार्डिंग कोई डिसीजन लिया। तो अगर कोई ऐसा मैटर है जिसके ऊपर सब मिलके डिसीजन लेते हैं तो उसके लिए सारे रिस्पॉन्सिबल होंगे। उसके अलावा sir financial statements as per A S, as per Ind A S, as per companies act बनी है कि नहीं बनी, ये इंश्योर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी सबका होता है। ये नहीं बोल सकते कि भाई ए की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी बी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, ठीक है सर। ए एस के साथ कंप्लाई करना, इंड ए एस के साथ कंप्लाई करना, इन सब का रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका है, मतलब इंश्योर करना, ठीक है, ये इंश्योर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी सबका है, डिवाइड नहीं की जा सकती। उसी तरीके से जो ऑडिट रिपोर्ट है, वो एज पर एस ए बनी हो, मतलब एज पर 700 बनी हो, ये इंश्योर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी होती है। आप ये नहीं बोल सकते कि भाई ए को बोल दिया था ऑडिट रिपोर्ट ड्राफ्ट करने के लिए, तो अगर ऑडिट रिपोर्ट में कुछ गड़बड़ है तो उसके लिए ए रिस्पॉन्सिबल है। नहीं सर, ड्राफ्ट कोई भी करे लेकिन वो एज पर ए एस होनी चाहिए, एज पर एस ए होनी चाहिए, इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी सबका है। बात समझ में आई? तो जो काम डिवाइड नहीं हुए, उसके अलावा अगर कोई ऐसा डिसीजन है जिसके ऊपर सबने मिलके एग्री किया है, उसके अलावा financial statement as per law as per F R F बनी है कि नहीं बनी, ये इंश्योर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी सबका है। Audit report as per S A बने, ये इंश्योर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी सबका है। उसके अलावा जो काम डिवाइड हो चुके हैं उसके लिए वो इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल है। क्लियर सर? चलिए <clears throat> नेक्स्ट है ABC Limited is a company incorporated in India. ठीक है sir. It has branch within और outside the India. India के अंदर भी ब्रांच है इस कंपनी की और बाहर भी। Explain who can be appointed as a auditor of these branches within and outside India. Also explain to whom branch audit is required to report. ठीक है सर। सर मान लीजिए कंपनी है, मान के लीजिए कंपनी है एबीसी लिमिटेड, इसकी ब्रांच इंडिया में भी है और आउटसाइड इंडिया में भी है। अब पहला तो क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे एज ए ऑडिटर कौन अपॉइंट हो सकता है और outside India as a auditor कौन अपॉइंट हो सकता है। सर देखो इंडिया के अंदर या तो जो कंपनी का ऑडिटर है, कंपनी का ऑडिटर मतलब जो कंपनी का ऑडिटर है वो ही उसके ब्रांच का भी ऑडिटर हो सकता है, या उसके अलावा किसी और चार्टर्ड अकाउंटेंट का आप अपॉइंट कर सकते हो। ठीक है सर। वही बात रही आउटसाइड इंडिया की, तो आउटसाइड इंडिया के अंदर कंपनी का ऑडिटर भी हो सकता है, अकाउंटेंट भी हो सकता है। उसके अलावा जैसे सर इंडिया के अंदर चार्टर्ड अकाउंटेंट ही ऑडिट कर सकता है, कोई और तो नहीं कर सकता। तो उसी तरीके से मान लीजिए जिस बाहर की कंट्री के अंदर उस कंपनी की ब्रांच है, उस कंट्री के लॉ एंड रेगुलेशन के अलावा अगर कोई और पर्सन भी एज ए ऑडिटर काम कर सकता है तो वो पर्सन भी यहाँ पे एज ए ऑडिटर अपॉइंट हो सकता है। बात समझ पा रहे हो? एक काम करती हूँ, मैं आपको ऊपर नोट से पढ़ा देती हूँ। एक second, so subsection eight, subsection eight, just a minute, ये रहा। तो सर कंपनी का ऑडिटर भी हो सकता है, कोई और person duly qualified for appointment भी हो सकता है। ठीक है सर। उसके अलावा any person duly qualified in accordance with the law of that country, मतलब अगर इंडिया से बाहर कोई और कंट्री है उस कंट्री के लॉ के अकॉर्डिंग अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट के अलावा कोई और भी ऑडिट कर सकता है तो उस पर्सन को भी आप एज ए ऑडिटर अपॉइंट कर सकते हो। Right sir, clear?
दूसरा क्वेश्चन क्या था? Also explain to whom branch auditor is required to report. Sir branch auditor क्या करेगा? ब्रांच ऑडिटर अपनी रिपोर्ट बनाएगा, उसके बाद कंपनी के ऑडिटर को रिपोर्ट दे देगा और कंपनी का ऑडिटर अपनी रिपोर्ट फाइनल करते हुए उस ब्रांच ऑडिटर की रिपोर्ट को कंसीडर करते हुए अपनी रिपोर्ट को फाइनल कर लेगा। राइट सर, चलिए नेक्स्ट है, before the commencement of the audit the joint auditor should discuss and develop a joint audit plan. In developing the audit plan, the joint auditor should identify division of the working areas and the common areas. Explain stated the other relevant consideration in this regard. मतलब सर देखो आपका ऐसे 299 बोलता है कि भैया जब भी जब भी तुम जॉइंट ऑडिट एज ए कहीं पे जॉइंट ऑडिटर काम करो तो तुम एक काम करना 299 के अकॉर्डिंग काम करना। ठीक है सर, 299 के अंदर लिखा है कि भैया काम करने से पहले ना प्रॉपर प्लानिंग कर लेना। ठीक है, तो जब भी प्लानिंग करते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है? जब भी जॉइंट ऑडिटर मिलके प्लानिंग करते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखते हैं? सबसे पहले तो वही देखते हैं कि कौन से एरिया को डिवाइड करना और कौन से एरिया पे वो मिलके काम करेंगे। उसके अलावा रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव क्या है उसको भी ध्यान में रख के प्लान करते हैं ताकि ये देख सके कि कब तक रिपोर्ट फाइनल करनी है। कम्युनिकेशन सिग्निफिकेंट मैटर, जितने भी सिग्निफिकेंट मैटर होते हैं वो सारे के सारे कम्युनिकेट कर लेते हैं प्लानिंग करते हुए। ठीक है सर, कम्युनिकेट, सॉरी दो बार टफ हो गया। Direct, directing engagement team efforts, sir planning में ही देख लेते हैं कि टीम का बेसिक डायरेक्शन क्या रहेगा, किस तरीके से काम करना है, कौन सा एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है और कौन सा कम इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर। दूसरा consider the resulting of preliminary activity, planning करते हुए ध्यान रखते हैं कि प्रीलिमिनरी एक्टिविटी ऐसे 210 और 220 की एक्टिविटी करते हुए क्या रिजल्ट रहा उसको ध्यान में रख के प्लानिंग करते हैं। और जितने भी नेसेसरी रिसोर्सेज हैं, मतलब जॉइंट ऑडिट करने के लिए क्लाइंट के यहाँ पे जितने भी रिसोर्सेज चाहिए उनका एन टी ई, नेचर, टाइम और एक्सटेंट क्या रहेगा ये डिसाइड कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि भैया जब भी जॉइंट ऑडिटर प्लानिंग करते हैं तो उनकी प्लानिंग को करते हुए किन किन बातों का ध्यान रखते हैं, तो दीज आर द फैक्टर्स जो उनके प्लानिंग का पार्ट रहते हैं। राइट सर, चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का याद करके जाना। नेक्स्ट है board of director of M N limited want to appoint mister B a practicing chartered accountant as the internal auditor of a company as they believed that they could not be appointing any other person as an internal auditor other than the practicing chartered accountant. Do you agree? Sir क्या इंटरनल ऑडिटर खाली एक चार्टर्ड अकाउंटेंट अपॉइंट हो सकता है? नहीं सर। सर देखो इंटरनल ऑडिटर के लिए सीए अपॉइंट हो सकता है, सी डब्ल्यू ए भी अपॉइंट हो सकता है, इवन कोई भी पर्सन जो ऑडिटर डायरेक्टर्स को लगे कि सही है, मतलब अगर ट्वेल्थ पास पर्सन भी अगर ऑडिटर मैनेजमेंट को लगता है ना कि हाँ ये पर्सन सही है एज ए इंटरनल ऑडिटर, तो उसको भी अपॉइंट कर सकते हैं। ऐसा कहीं नहीं है कि सिर्फ सीए ही हो सकता है। ठीक है, बात समझ पाए? एंड एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, वो एम्प्लॉय भी हो सकता है और आउटसाइड पार्टी भी हो सकता है, मतलब कंपनी का एम्प्लॉय भी उसका इंटरनल ऑडिटर हो सकता है। राइट, चलिए सर नेक्स्ट है CA uh, NM who is the rendering the management consulting services to LA Limited want to accept offer letter for the appointment as an auditor. कैसी बातें कर रहे हो sir? Of LA Limited for the next financial year, discuss the relevance of the provision of the Companies Act. Sir एक बात बताओ, क्या एक चार्टर्ड अकाउंटेंट जो एज ए ऑडिटर अपॉइंट होने वाला है वो उस कंपनी के अंदर एज ए मैनेजमेंट कंसल्टेंट की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं? मतलब तुम ऑडिटर भी हो और मैनेजमेंट कंसल्टेंट भी हो, क्या ये सेम पर्सन हो सकते हैं? नहीं सर। और ये कहाँ लिखा गया है आपका सेक्शन 144। सर सेक्शन 144 ने लिस्ट दी है कि एक ऑडिटर कौन कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकता अपने क्लाइंट को। अगर ये सर्विसेज वो प्रोवाइड करता है तो वो उस कंपनी के अंदर एज ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकता। कौन कौन सी सर्विसेज सर? अकाउंट बुक बनाने की, इंटरनल ऑडिट की, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सिस्टम को डिजाइन करने की, इंप्लीमेंट करवाने की, एक्चुअरी की services, investment advisory services, investment banking services, outsource financing services, management services, any other services. तो ये सारी सर्विसेज एक ऑडिटर अपने क्लाइंट को नहीं दे सकता। अगर वो ये सर्विस प्रोवाइड करता है तो वो उस कंपनी के अंदर एज ए ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकता। अच्छा एक बात बताओ, मान लो मिस्टर ए थे, वो ऑडिटर थे, तब तक तो वो खाली ऑडिटर थे, लेकिन ड्यूरिंग द ईयर वो बीच में ना इंटरनल ऑडिट का भी काम करने लग गए, तो अब क्या होगा? तो सर अब ये हो गई डिस्क्वालिफिकेशन एज पर द 144, उन्हें अब ऑफिस वेकेट करना पड़ेगा और इससे अराइज हो जाएगी कैजुअल वैकेंसी। बात समझ में? अगर ऑडिट अपॉइंट होने के बाद भी कोई ऐसे सर्विस प्रोवाइड करता है तो उसे अपना ऑफिस वेकेट करना पड़ता है। क्लियर? नेक्स्ट है why the central government permission is required when the auditor are remove before the expiry of their term but the same is not needed when the auditor was changed after the expiry of term. Sir देखो, before the expiry, before the expiry auditor को रिमूव करने का मतलब है कुछ सीरियस मैटर हो सकता है। हो सकता है कि मान सीए मॉडिफाई ओपिनियन दे रहा था तो इसीलिए उसे बीच में ही निकाल दे कि भाई तू जा, समझ रहे हो? तो कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो इसीलिए बिफोर द टेन्योर अगर सीए को निकाल रहे हैं तो this is something very serious issue. हो सकता है कि सीए को कोई ऐसी बात पता चल गई जो मैनेजमेंट नहीं चाहता कि किसी और को पता चले, इसीलिए उसे पहले ही निकाल दिया ऑडिट रिपोर्ट देने से पहले। तो इस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल चाहिए because that can be serious. लेकिन हाँ, टेन्योर खत्म हो गया, मतलब ऑडिट रिपोर्ट फाइनल कर चुके हो, उसके बाद आपको रिमूव करना है, फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर आप रिमूव कर सकते हो। ठीक है सर, पहले वाला केस में रिस्क ज़्यादा है, हो सकता है कि ऑडिटर कुछ बताना चाहता है, एक्सप्लॉइट हो रहा है, लेकिन मैनेजमेंट उसको यू नो छुपाना चाहता है, इसलिए उसे निकाल दे, इसलिए it's a very bit serious matter.
इसलिए वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता है, राइट सर। नेक्स्ट है the practice of appointing chartered accountants as a joint auditor is quite world wide spread in big companies and the corporates. Explain stating the advantage of joint audit. Sir देखो जॉइंट ऑडिट बेसिकली किया क्यों जो जाता है, पहले बेसिक क्लियर होंगे ना तो एडवांटेज याद करने की नीड नहीं है, अपने आप समझ में आएंगे। सर देखो बेसिकली इसलिए किया जाता है क्योंकि एक बड़ी सी कंपनीज का ऑडिट एक सीए फर्म नहीं कर सकती, इसलिए क्या कर लेते हैं, मिल के किया जाता है। इसके बेनिफिट क्या रहेंगे सर, शेयरिंग ऑफ एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। दूसरा म्यूचुअल कंसल्टेशन, लोअर वर्कलोड, अब काम बढ़ गया तो काम का लोड कम हो जाएगा, better quality of performance, right, improve service to client, better service जाएगी सर। <coughs> सर उसके अलावा जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती है वहाँ पे क्या होता है, जो बाहर की मल्टीनेशनल का मतलब है कि एक कंट्री से ज़्यादा कंट्रीज़ में अगर किसी कंपनी का बिजनेस है तो वहाँ पे अगर एक मान लीजिए इंडिया में भी है, अमेरिका में भी है, अब सर अमेरिका वाली फर्म को ज़्यादा पता होगा ना कि वहाँ पे कौन से लॉ एंड रेगुलेशन लगते हैं, तो क्या होता है जॉइंट ऑडिटर क्या मिल के काम कर लेते हैं, तो हो सकता है कि एज पर द नेशन वो अलग अलग फर्म ज्वाइन कर लें लोकल नेशंस की, उनको ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी, right sir. Low staff development cost, ठीक है, low cost to carry out the work and sense the healthy competition among the better performance. तो these are the some basic advantage of the joint auditor. Clear? Theory का क्वेश्चन था, डायरेक्ट क्वेश्चन था। <clears throat> नेक्स्ट है, According to the Companies Act, the person appointed as an auditor of a company shall sign the audit report in accordance with the relevant provision of the Act. Explain clearly the relevant provision related to the signing of report. Sir ये वाला क्वेश्चन मैं आपको बोलूँगी, प्लीज़ इसको रीड करके जाना। मतलब सर देखो क्वेश्चन कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इस ये वैसा क्वेश्चन है जिसके अंदर मे बी बच्चों को कंटेंट समझ नहीं आए कि भाई इसमें लिख के क्या है, है ना। तो इसको ना अपना स्टडी मेट में मार्क कर लो कि इसको आप रीड करके जाओगे। क्वेश्चन बस इतना है कि ऑडिटर ऑडिट रिपोर्ट को साइन करता है, इसके ऊपर कमेंट करो। अब आप बोलोगे मैम इस पर कमेंट क्या करना है, इसको यहाँ से पढ़ना, थोड़ा कंटेंट अच्छा मिलेगा। सर देखो as per the section 145 45 ने बात करी है किस चीज़ की, कि ऑडिटर का राइट है क्या कि वो ऑडिट रिपोर्ट को साइन करे। ऑडिट रिपोर्ट या उसके अलावा कोई और भी स्टैट्यूटरी रिपोर्ट है जो लॉ में लिखी गई है उसको साइन करता है, ठीक है सर, ठीक है। Audit report the sign the certified the any document of the companies in accordance with the provision of the section. उसके अलावा सर आगे लिखा हुआ है कि अगर एलएलपी है, एलएलपी के केस में वही पर्सन वही पार्टनर साइन कर सकता है जो सीए होगा। मतलब एलएलपी के अंदर सीए भी है, सीएस भी है, सीडब्ल्यूए भी है, लेकिन ऑडिट रिपोर्ट के ऊपर वही पर्सन साइन करेगा जो सीए हो। क्लियर?
राइट। तो these are the two point जो आप इस क्वेश्चन के अंदर लिख के आओगे। रीड करके जाना ताकि थोड़ा बेटर लिख सको। क्वेश्चन में कोई बहुत डिफिकल्ट चीज़ नहीं है, लेकिन प्रेजेंटेशन है, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। पता है मुझे अभी तक कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं लगा कि आपको बहुत डिफिकल्ट लगा होगा। मैंने ये क्वेश्चन मार्क भी इसलिए नहीं करवाया कि डिफिकल्ट है, लेकिन इसको लिखते हुए बच्चों को समझ नहीं आएगा कि लिखें क्या इस पर, है ना। तो बस इसीलिए एक बार कह रही थी कि इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना कि स्टडी मैट से पढ़ के जाना एक बार, राइट। नेक्स्ट है the auditor shall make a report to the members of a company on the account examine by him, explain with the reference the relevant provision of the companies. ठीक है सर, <clears throat> कहाँ लिखा हुआ है कि ऑडिटर को फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर अपनी रिपोर्ट देनी पड़ेगी? सर उसका राइट है कि जो वो बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करता है या उसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट चेक करता है उसके ऊपर वो अपना ओपिनियन प्रोवाइड करता है, राइट सर, क्लियर। एंड उसके अलावा एक और चीज़ है कि जब भी वो ओपिनियन देगा तो वो देखेगा कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स के साथ कंप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा, राइट right? और उसकी नॉलेज के अकॉर्डिंग, उसके बेस्ट इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो उसको इन्फॉर्मेशन दी गई है उन्हीं को वो चेक करता है और उन्हीं की चेकिंग के बेसिस पे वो अपना ओपिनियन प्रोवाइड करता है। सर ये वाला क्वेश्चन भी मैं आपको कहूँगी रीड करके जाना इंपॉर्टेंट है। तीन चीज़ें लिखी गई हैं आंसर के अंदर, क्या क्या। पहली चीज़ ये कि यस सर उसका राइट है कि वो बुक्स ऑफ अकाउंट और अदर डॉक्यूमेंटेशन को चेक करके उसके ऊपर अपना रिपोर्ट प्रोवाइड करे, ठीक है सर। उसके अलावा दूसरा पॉइंट ये है कि जब भी वो रिपोर्ट प्रोवाइड करेगा वो इंश्योर करे कि एएस और एसए दोनों के साथ कंप्लाई हो। उसके अलावा वो रिपोर्टिंग क्या करता है, वो रिपोर्टिंग करता है कि भैया balance sheet true and fair view दे रही है कि नहीं दे रही, P and L true and fair view दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। क्लियर सर? इसको सेम जैसे क्वेश्चन नंबर 11 था, ऐसा नहीं था कि कुछ डिफिकल्ट है, लेकिन फिर भी बोलूँगी रीड करके जाना, कंटेंट अच्छा है from study mat, right sir. चलिए एक सेकेंड, नेक्स्ट है the role of the audit committee incorporating governing is not limited to the making the recommendation the appointment the auditor only discuss. Sir audit committee के क्या क्या फंक्शन रहते हैं सर? ऑडिटर अपॉइंट करते हैं, उसके रिकमेंडेशन देते हैं, रेमुनरेशन अपॉइंट कर, डिसाइड करने में हेल्प करते हैं। उसके अलावा इंटरनल ऑडिटर के अपॉइंटमेंट में हेल्प करते हैं। उसके अलावा फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करते हैं, ऑडिट रिपोर्ट देखते हैं। उसके अलावा ये देखते हैं कि ऑडिटर एंड इंटरनल ऑडिटर दोनों ठीक तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। उसके अलावा से रिलेटेड पार्टी के ट्रांजैक्शन करते हुए कंपनी को बहुत बार ऑडिट कमेटी की परमिशन लेनी पड़ती है, राइट। उसके अलावा और क्या है, ये चेक करना कि इंटरनल कंट्रोल अप्रोप्रिएट है कि नहीं है। तो हम बोल सकते हैं कि ऑडिट कमेटी के बहुत सारे काम हैं, खाली ऑडिट ऑडिटर की अपॉइंटमेंट का रिकमेंडेशन कर देना ही उनका काम नहीं है, राइट सर। नेक्स्ट है the auditor have to make the inquiry on the certain matters under the section 143 subsection 1 of the companies act, discuss these matters. इसके लिए एक निमोनिक हम यूज करते हैं, क्या करते थे हम? L I C पर्सनल ट्रांजैक्शन है, right. L stand for loan. Loan में क्या इंक्वायरी करना होता था? लोन में इंक्वायरी करना होता था कि कोई भी लोन एज ए डिपॉजिट तो नहीं दिखा रखे, दूसरा जिन टर्म्स पे लोन दिए गए हैं वो कंपनी को प्रेजुडाइज तो नहीं कर रहे, right. I stand for the investment, कि कोई भी इन्वेस्टमेंट अगर परचेजिंग प्राइस से कम बेच दी गई है, बिकॉज इन्वेस्टमेंट है तो परचेज प्राइस से क्यों कम बेच रहे हो, इन्वेस्टमेंट तो इसलिए की जाती है ना कि प्रॉफिट मिले, तो अगर ऐसी कोई है तो उसको इंक्वायरी करोगे, right sir. C stand for the cash transaction, मतलब अगर कोई शेयर्स इशू कर दिए, कैश मिलना था लेकिन नहीं मिला, तो इंश्योर करना होता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट में ठीक से दिखाए गए हैं कि नहीं दिखाए गए। उसके अलावा पर्सनल एक्सपेंडिचर तो नहीं डाल दिए रिवेन्यू करके, एंड ट्रांजैक्शन, ऐसी कोई एंट्री जो खाली मेयरली बुक एंट्री है वो कंपनी को प्रेजुडाइज तो नहीं कर रही। तो इन सारे मैटर्स के अंदर क्या किया जाता है सर? इंक्वायरी किया जाता है, राइट। लेकिन याद रखना ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक सेकेंड, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इन सारे मैटर्स के ऊपर इंक्वायरी करे, लेकिन सर रिपोर्टिंग तभी जाती है अगर इन मैटर्स में कोई भी गड़बड़ मिलती है, मतलब अगर सब कुछ सही है तो रिपोर्टिंग करने की नीड नहीं है, इंक्वायरी करके छोड़ दो, लेकिन इंक्वायरी करके कुछ गड़बड़ मिलती है तो उस चीज़ के ऊपर रिपोर्टिंग करनी होती है। क्लियर? चलो हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन है, discuss the purpose of the cost audit, what is the legal provision regarding the applicability of the cost audit. भैया कॉस्ट ऑडिट किस किस पे लगता है? सर देखो कॉस्ट ऑडिट के अंदर ना एक बात बताओ, <clears throat> कॉस्ट ऑडिट किस पे लगता है, ये कहाँ पे लिखा गया है? Section 148, right. And cost audit लगेगा कि नहीं लगेगा ये इंश्योर करने के लिए आपको बेसिकली दो लिमिट देखनी पड़ती है। दो लिमिट कौन कौन सी? एक देखोगे ओवरऑल लेवल पे और overall annual turnover immediate preceding year की, और एक आप देखोगे इंडिविजुअल प्रोडक्ट की। मतलब सर एक मिनट देखो, कॉस्ट ऑडिट होगा कि नहीं होगा ये इंश्योर करने के लिए आपको दो चीज़ों में चेक करना पड़ेगा। पहला कि सेक्टर कौन सा है, रेगुलेटरी सेक्टर है या non regulatory sector. Sir regulatory sector कौन कौन से हैं? शुगर, पेट्रोल, ड्रग्स, ड्रग्स मतलब pharma, fertilizers, like telecom, these are the regulatory sector. उसके अलावा कौन से नॉन रेगुलेटरी सेक्टर्स, ठीक है। तो सबसे पहले ऑडिट होएगा कि नहीं होएगा तो ये देखोगे कि आपका क्लाइंट रेगुलेटरी सेक्टर का है, नॉन रेगुलेटरी सेक्टर का। उसके बाद आप चेक करोगे रेमुनरेशन, टर्नओवर कितना है, ठीक है। ये भी दो लेवल पे चेक होएगी। पहली ओवरऑल प्रोडक्ट, भैया मान लीजिए आपका क्लाइंट रेगुलेटरी सेक्टर में दो प्रोडक्ट बनाता है, तो सबसे पहले तो उन दोनों का ओवरऑल टोटल टर्नओवर चेक करोगे, सारे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के, जैसे दो प्रोडक्ट है दोनों का टर्नओवर चेक करोगे। रेगुलेटरी सेक्टर में अगर 50 करोड़ से ज़्यादा है तो ऑडिट होगा। नॉन रेगुलेटरी में अगर 100 करोड़ से ज़्यादा है इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर तो ऑडिट होगा। खाली ओवरऑल चेक नहीं करना, इंडिविजुअल भी चेक करना है। मतलब सर जैसे मैंने बोला दो प्रोडक्ट है, तो अब देखोगे उसमें से कौन कौन से प्रोडक्ट हैं जिनका रेवेन्यू, जिनका टर्नओवर 25 करोड़ से ज़्यादा है in case of the regulatory sector and 35 crore से ज़्यादा है in case of the non regulatory sectors. ये दोनों कंडीशन एक साथ फुलफिल होनी चाहिए। एग्जाम्पल देती हूँ, एक काम करती हूँ, रुको। <clears throat> मान लो आपका क्लाइंट बनाता है शुगर, साथ में बनाता है sir petrol, right, regulatory sector, ठीक है सर। अब आपको दो चीज़ें चेक करनी पड़ेगी, एक तो ओवरऑल टर्नओवर कितना है सर, ओवरऑल है 60 करोड़, ठीक है 60 करोड़। अब खाली ओवरऑल से काम चल जाएगा नहीं, अब इंडिविजुअल प्रोडक्ट का भी देखोगे सर, एक प्रोडक्ट का है 20 और एक का है 40, ठीक है। तो भैया जिस प्रोडक्ट का 40 होगा ना, 25 से ज़्यादा, उसका ऑडिट हो जाएगा। बात समझ पाए? तो दो लेवल पे चेक करना है, एक तो ओवरऑल, दूसरा इंडिविजुअल। और इंडिविजुअल में भी अगर मान लीजिए तीन प्रोडक्ट थे, मान लो दो की जगह तीन प्रोडक्ट है, एग्रीगेट 60 है, तीन प्रोडक्ट है और तीनों का कितना है 20 20 20। अब सर यहाँ पे किसी का भी नहीं होगा। बात समझ पाए? वहीं नॉन रेगुलेटरी में बस लिमिट बढ़ जाएगी, एग्रीगेट देखोगे 100 करोड़ और इंडिविजुअली चेक करोगे 35 करोड़, ठीक है। और मान लीजिए एक से ज़्यादा प्रोडक्ट थे और किसी का पैं-, सबका 35 से कम है तो किसी का नहीं होगा, और अगर किसी एक प्रोडक्ट का 35 से ज़्यादा होगा तो सिर्फ उसका ऑडिट होगा, बाकियों का नहीं होगा। क्लियर? बात समझ में आ रही है? तो these are the applicable provision. तो ऑडिट होएगा कि नहीं होएगा उससे पहले ये दो चीज़ें चेक कर लेना, पहले सेक्टर, दूसरी लिमिट, याद रखना। लेकिन एक चीज़ याद रखना सर, देखो ऑडिट करते हुए हमें ये लिमिट चेक करनी पड़ती है, लेकिन अगर ये बोला होता कॉस्ट रिकॉर्ड्स बनाने हैं कि नहीं बनाने, कॉस्ट रिकॉर्ड का बहुत सिंपल है, ओवरऑल टर्नओवर देखना है, ये नहीं देखना कि भैया कौन सा सेक्टर है, खाली ओवरऑल टर्नओवर देखना है क्या 35 करोड़ से ज़्यादा है कि नहीं है। अगर 35 करोड़ से ज़्यादा है तो आपको कॉस्ट रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं, ठीक है। ये इतना सारा जो लेवल है ना ये ऑडिट के लिए है। क्लियर? चल, ये था हमारा कंप्लीट चैप्टर नंबर 10। इसके बाद आ जाते हैं हमारे चैप्टर नंबर 11 के ऊपर, ठीक है। ऑडिट रिपोर्ट, एक सेकंड रुको। हम्म, chapter number 11 the audit report, ठीक है। चलिए फटाफट क्वेश्चंस पे आ जाते हैं, इसके क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं। एक सेकेंड सर, फर्स्ट चलो लास्ट से शुरू कर लेते हैं। स्क्रीन शिफ्ट करूँ क्या, जूम कर दो थोड़ा, लास्ट से शुरू कर रही हूँ, ठीक है। What is the mean by the emphasis of matter paragraph? How it should be disclosed in independent auditor report? Emphasis of matter paragraph. Sir ये कौन से एसए के अंदर कवर है तुम्हारा? SA 706, right. Emphasis of matter paragraph का क्या मतलब होता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट की वो इंफॉर्मेशन, वो मैटर जो ऑडिटर को लगता है कि यूजर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का वो मैटर जो सही से डिस्क्लोज है लेकिन ऑडिटर को लगता है कि वो यूजर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को समझने के लिए। तो अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो ऑडिटर को बहुत इंपॉर्टेंट लगती है तो वो एक काम करता है, मैं ये नहीं कह रही कि वो गलत है, वो सही इंफॉर्मेशन है, बस वो इंपॉर्टेंट है। तो इस केस के अंदर ऑडिटर के पास एक पैराग्राफ है 706 के अंदर, that is emphasis of matter paragraph. वो अपने ऑडिट रिपोर्ट के अंदर एक पैराग्राफ डालेगा EOM और उसके अंदर वो इन्फॉर्मेशन लिख देगा ताकि यूजर्स उसको अलग से पढ़े कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी। ठीक है सर, बात समझ में आई। ये दिखाया कहाँ जाता है सर? जर्नली जो आपका की ऑडिट मैटर पैराग्राफ होता है या तो उसे पहले आता है या उसके बाद में आता है, ठीक है। अगर बहुत इंपॉर्टेंट है तो की ऑडिट मैटर पैराग्राफ से पहले आ जाएगा, थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है तो उसके बाद आ जाएगा। लेकिन सर की ऑडिट मैटर पैराग्राफ लिखते हुए जितनी भी इंफॉर्मेशन है इसी पैराग्राफ के अंदर आएगी। मान लीजिए चार इन्फॉर्मेशन थी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन की जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो चारों इन्फॉर्मेशन को अलग अलग से दिखाना है इस पैराग्राफ के अंदर, राइट सर, बात समझ पाए। और ये वो इन्फॉर्मेशन होती है जिसके बेसिस पे हमारा ओपिनियन, मतलब हम यहाँ पे मॉडिफिकेशन नहीं देते, बस इंपॉर्टेंट थी तो अलग से दिखा देते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है distinction between the adverse opinion and the qualified opinion. Sir adverse opinion और क्वालिफाइड में क्या डिफरेंस है? सर एडवर्स, एडवर्स कब दिया जाता है? जब ऑडिटर के पास ऑडिट एविडेंस है और उस बेसिस पर ऑडिटर ने कंक्लूड किया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर जो मिसस्टेटमेंट है वो मटेरियल प्लस परवेसिव है, मतलब गड़बड़ है और बहुत बड़ी गड़बड़ है, तो इट्स बिकम द एडवर्स। जब ऐसे मिसस्टेटमेंट्स जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के सब्सटैंटिव पार्ट को इफेक्ट करे तो उनको, मतलब बहुत बड़े पार्ट को इफेक्ट करे तो वहाँ पे एडवर्स दिया जाता है। क्वालिफाइड दो केस में जाता है। पहला केस ऑडिट एविडेंस है और ऑडिट एविडेंस के बेसिस पे ऑडिटर ने कंक्लूड किया कि मिसस्टेटमेंट है, खाली मटेरियल लेकिन परवेसिव नहीं है, राइट। या फिर ऑडिट एविडेंस नहीं है लेकिन ऑडिटर ने बोला कि जिस चीज़ के बारे में ऑडिट एविडेंस नहीं है वहाँ पे अगर मिसस्टेटमेंट हुई तो वो मटेरियल होगी लेकिन परवेसिव नहीं। तो मटेरियल मिसस्टेटमेंट के केस में खाली क्वालिफिकेशन जाता है, लेकिन मटेरियल प्लस परवेसिव के केस में एडवर्स जाता है, राइट सर।
Give a brief description about the management responsibility to be mentioned in the statutory auditor report. Sir हमारी जो ऑडिट रिपोर्ट है, हमारी ऑडिट रिपोर्ट का एक बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ रहता है, that is auditors responsibility paragraph. तो आपके ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ के अंदर क्या क्या जाता है कि और मान सॉरी आपका ऑडिट रिपोर्ट है उसके अंदर मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ एक बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ के अंदर क्या क्या जाता है सर? सबसे पहले उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एफआरएफ बनाने की, दूसरा इंटरनल कंट्रोल को इंप्लीमेंट करवाने की, गोइंग कंसर्न को असेस करने की, ठीक है। उसके अलावा जितने भी पीरियड, जिस भी पीरियड के बारे में हम अपना ऑडिट रिपोर्ट इशू कर रहे हैं तो उन सारे पीरियड्स के रिगार्डिंग डब्ल्यू आर देने का रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेजमेंट का है, ठीक है सर। एंड टीसीडब्ल्यूजी का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि वो ओवरसाइट करे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक से बन रही है कि नहीं बन रही। मैनेजमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, टीसीडब्ल्यूजी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ओवरसाइट करने की। तो ये सारी चीज़ें आती हैं सर आपके मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ के अंदर। क्लियर? <clears throat> नेक्स्ट है the auditors report. The auditor's report shall include a section directly follow the opinion paragraph. Opinion paragraph के फॉलोइंग मतलब एग्जैक्ट नीचे होता है with the head basis for opinion, explain including the basis of opinion. Sir देखो हमारे ऑडिट रिपोर्ट का जो फॉर्मेट रहता है वो कैसा रहता है सर? सबसे पहले क्या दिया जाता है, सबसे पहले टाइटल आता है, ठीक है, उसके बाद एड्रेस की ऑडिट रिपोर्ट किसको एड्रेस कर रही है, उसके बाद सीधी बात ओपिनियन पैराग्राफ आ जाता है और उसके बाद आता है आपका basis of opinion paragraph. Basis of opinion के अंदर क्या जाता है सर, हम बताते हैं कि सर इसके अंदर मेन चीज़ तो ये जाती है कि भाई हमने जो ऊपर ओपिनियन दिया है ना वो क्यों दिया है, किस बेसिस पे हमने ये ओपिनियन प्रोवाइड किया, ठीक है। उसके अलावा क्या किया जाता है, सबसे पहले हम बोलते हैं कि हमने अपना सारा काम एज पर द एसेस किया है। उसके बाद बोलते हैं कि इस ऑडिट रिपोर्ट के अंदर एक पैराग्राफ है जिसको हम बोलते हैं ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ, उसको भी रीड कर लेना। उसके बाद हम बोलते हैं कि भैया हमने अपना सारा काम इंडिपेंडेंस और एज पर एथिकल रिक्वायरमेंट से कंप्लाई करते हुए किया है। दूसरा हम बोलते हैं कि हमने जो ऑडिट एविडेंस दिया था उसके लिए हमारे पास सफिशिएंट एविडेंस थे, उस बेसिस पे हमने अपना ओपिनियन प्रोवाइड किया है। राइट सर, एक चीज़ याद करना, अगर डिस्क्लेमर दे रहे हो तो इस केस के अंदर आपकी ये वाली लाइन नहीं आती कि हमारे पास सफिशिएंट एविडेंस थे अपना ओपिनियन देने के लिए। राइट सर, चलिए नेक्स्ट है communicating KAM, key audit matter paragraph is not a substitute for the disclosure in a financial statement. Rather, communication key audit matter paragraph in audit reports in the content of the auditor having formed an opinion on the financial statement as a whole analyzed. Sir, देखो जब की ऑडिट मैटर पैराग्राफ था मतलब कुछ एडिशनल कम्युनिकेशंस जब ऑडिटर अपने ऑडिट रिपोर्ट में कर सकता है। सर देखो हमेशा से ये पैराग्राफ नहीं था, ये आया है हमारे पास 2017-18 के अंदर। सर देखो ऑडिट रिपोर्ट के अंदर जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने का हमें पावर मिलेगा उतनी ज़्यादा हमारी ऑडिट रिपोर्ट की वैल्यू बढ़ती जाएगी, बिकॉज हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाएंगे, ठीक है। तो कई बार क्या होता था, हम की ऑडिट मैटर पैराग्राफ के अंदर इन्फॉर्मेशन दे देते थे, तो कुछ कंफ्यूजन ना हो जाए इसीलिए की ऑडिट मैटर पैराग्राफ का ऐसे कौन सा 701, उसने बोला कि कुछ चीज़ों के लिए की ऑडिट मैटरग्राफ सब्सिट्यूट नहीं है। सब्सिट्यूट का क्या मतलब है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी हैं जो की ऑडिट मैटर पैराग्राफ में नहीं आएंगी, वो जो पहले जहां बताई गई थी वहीं आएंगी। ऐसा ना हो कि आप की ऑडिट मैटर पैराग्राफ में डाल के उनकी जहां पे एक्चुअल रिपोर्टिंग होनी चाहिए वहां ना करें। जैसे एक सेकेंड सर देखो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर जितने भी डिस्क्लोजर, सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कौन बनाता है? मैनेजमेंट, मैनेजमेंट ही डिस्क्लोजर करते हैं। तो भैया कोई इन्फॉर्मेशन अगर हम के एम में डाल दें तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैनेजमेंट को डिस्क्लोजर करने की नीड नहीं है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर, मैनेजमेंट तो करेगा ही, ठीक है। तो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी का कोई सब्सिट्यूट नहीं है की ऑडिट मैटर पैराग्राफ। मतलब मैनेजमेंट ये नहीं बोल सकता कि सर आपने तो बता ही दिया हम क्यों बताए, नहीं सर आपको तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल करनी है, ठीक है। उसके अलावा मॉडिफाई ओपिनियन, बेटा अगर तुम्हें किसी चीज़ के बारे में मॉडिफिकेशन देनी है, मॉडिफिकेशन के बारे में तुम्हारा कौन सा ऐसे बोलते हैं 705, तो भैया मॉडिफिकेशन कभी भी देनी हो तुम 705 के अकॉर्डिंग ही दोगे। तुम ये नहीं बोलते मैंने ये वाली इन्फॉर्मेशन की ए एम के अंदर डाल दी तो मुझे मॉडिफिकेशन अलग से देने की नीड नहीं है, नहीं सर वो तो आपको अलग से देनी ही पड़ेगी। उसके अलावा going concern, sir going concern के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है तो 570 के अकॉर्डिंग आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा। की ऑडिट मेटा पैराग्राफ में डाल के आप ये नहीं बोल सकते कि मुझे अब यहाँ पे गोइंग कंसर्न के रिगार्डिंग रिपोर्टिंग करने की नीड नहीं है। और separate opinion on individual matter, जितने भी इंडिविजुअल मैटर जो की ए एम के अंदर आएंगे, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार की ए एम के अंदर डाल दिया उसके ऊपर अलग से ओपिनियन देने की नीड नहीं है। अगर ऑडिटर को रिक्वायरमेंट ओपिनियन देना है उन मैटर्स के बारे में तो वो अलग से ओपिनियन दे सकता है। तो K A M is not a substitute. Going concern 570 के अकॉर्डिंग ही जाएगा, मॉडिफिकेशन 705 के अकॉर्डिंग ही जाएगी, मैनेजमेंट की जो डिस्क्लोजर रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मैनेजमेंट की ही है। K O M is not a substitute for these matters, ठीक है सर, कोई अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग नहीं सकता। नेक्स्ट है the auditor's report shall include a section with the heading responsibility of the management for the financial statement. ऐसे 200 explain the premises related to the premises uh, related to the responsibility of the management and where appropriate those charged with governance on which audit is required with the SA is conducted explain. Sir एक SA है SA 200, उसमें बहुत सारी बेसिक चीज़ें दी गई हैं, उसमें एक चीज़ यूज़ की गई है, उसमें हम यूज़ करते हैं premises of audit. Premises of audit का मतलब होता है सर मैनेजमेंट की ना कुछ ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर मैनेजमेंट उनको फुलफिल ना करे तो ऑडिट हो ही नहीं सकता। तो पहले मैनेजमेंट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल करता है, उसके बाद हम अपना ऑडिट करते हैं। तो इसलिए इनको बोला जाता है प्रमाइसिस, अब बेसिस ऑफ ऑडिट, ठीक है सर। कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी? फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एफआरएफ के अकॉर्डिंग बनाने की, गो, उसके अलावा इंटरनल कंट्रोल लगाने की एंड गोइंग कंसर्न असेस करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो these are the three responsibility जो कहाँ पे डाली जाती है, प्रमाइसिस ऑफ ऑडिट के अंदर, मतलब बेसिस ऑफ ऑडिट। जब तक premises of audit management fulfil नहीं करेगा तब तक ऑडिट नहीं कर सकते। यहाँ पे जो मेन चीज़ आप ध्यान देना प्लीज़ वो ये देना सर, देखो अभी हम क्वेश्चन पढ़ के आए थे कि हमारी ऑडिट रिपोर्ट के अंदर एक पैराग्राफ होता है that is management responsibility paragraph explain. यहाँ पे हमें बोला गया था ऐसे 200 के अकॉर्डिंग जो प्रमाइसिस दी जाती हैं उसके बारे में बताओ। सर कंफ्यूज मत हो जाना, मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछा है या प्रमाइसिस पैराग्राफ पूछा है। अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछा है बेटा, अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछा है तो देख रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर तो सारी की सारी इंफॉर्मेशन आएगी, लेकिन अगर प्रमाइसिस पूछा है तो भैया सिर्फ ये तीन इन्फॉर्मेशन लिख के आनी, तब पूरा पैराग्राफ नहीं लिख के आओगे। इन तीन इन्फॉर्मेशन को क्या बोलते हैं, premises of audit as per S A 200। अगर ये प्रमाइसिस अगर मैनेजमेंट ने नहीं की, मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बनाए, इंटरनल कंट्रोल नहीं लगाए, तो हम ऑडिट कर ही नहीं सकते। तो इसीलिए इनको बोला जाता है प्रमाइसिस ऑफ ऑडिट। पेपर में अलग से भी आ सकता है what is the premises of audit, ठीक है सर। तो these three responsibility of management are the premises of audit. Clear? चलो आई होप आप लोगों के डाउट क्लियर होते होंगे। मतलब जो मुझे जहाँ पे लगता है ना कि बच्चे कंफ्यूज होते हैं, मैं वो चीज़ आपको बोल देती हूँ, बाकी अगर कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट है, an audit is required to be make specific evaluation while forming the opinion audit report, state those evaluation. Sir audit करते हुए ओपिनियन देने से पहले ऑडिटर को कुछ स्पेसिफिक इवैल्यूएशन करना पड़ता है। कौन कौन सी? पहला है ये इवैल्यूएट करना पड़ता है जितनी भी अकाउंटिंग पॉलिसीज हैं वो ठीक से डिस्क्लोज की गई हैं कि नहीं की गई है, अकाउंटिंग पॉलिसी का डिस्क्लोजर, और दूसरा उनकी कंसिस्टेंसी, ठीक है सर। जितने भी एस्टिमेशन हैं वो रीजनेबल हैं कि नहीं है। उसके अलावा जितनी भी इंफॉर्मेशन मिली है वो रिलायबल कंपेरेबल है कि नहीं है। मतलब देख बुक ऑफ अकाउंट रिलायबल होंगे तभी तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक बने होंगे, तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन रिलायबल है कि नहीं है और रेलिवेंट है कि नहीं है। उसके अलावा जितनी भी मटीरियल ट्रांजेक्शन इवेंट है उन सबका डिस्क्लोजर ठीक से दिया गया कि नहीं गया। एंड टर्मालॉजिस्ट, टर्मालॉजिस्ट का मतलब होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अगर किसी चीज़ के लिए अलग से टर्म डिफाइन के भी इसको इस तरीके से ही लिखना है, तो सही टर्मोलॉजीज का यूज़ किया गया कि नहीं किया, जो कंपनीज एक्ट या शेड्यूल में लिखी गई है उन्हीं टर्मोलॉजीज का यूज़ हुआ है कि नहीं हुआ। तो these are the specific evaluation. बेटा ये वाला क्वेश्चन पेपर में आया, बच्चे गप लिख के आते हैं, मतलब यहाँ पे कुछ दो तीन क्वेश्चन ऐसे बनते हैं इस चैप्टर के अंदर कि जब पेपर में आते हैं बच्चे गप लिख के आते हैं, तो याद कर लेना, these are the specific evaluations, ठीक है। नेक्स्ट है the define the emphasis of matter paragraph. हाँ, और ये सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया फिर से, लगता है बहुत ही पसंद है। नेक्स्ट है the first section of the auditor's report shall include the auditor's opinion and shall have the heading the opinion. The opinion section of the auditor report shall also identify the entities those financial statement has been audited. Apart from the this, explain the other relevant point to be included in opinion paragraph. Sir opinion paragraph के अंदर आप कौन कौन सी इंफॉर्मेशन देते हो? बोलोगे मैम हम इंफॉर्मेशन देते हैं उस एंटिटी का नाम जिसका ऑडिट करते हैं, जिसका ऑडिट किया वो बताते हैं ओपिनियन पैराग्राफ के अंदर।
उसके जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट थे उनके बारे में बताते हैं। हम ये बताते हैं नाम क्या है, हम ये बताते हैं कि हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट किया, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट के क्या क्या कंपोनेंट थे, मतलब like balance sheet, P N L, cash flows, वो बताते हैं। उसके अलावा हम ये भी बताते हैं, हम खाली कंपोनेंट में उसके नोट्स टू अकाउंट्स और सिग्निफिकेंट पॉलिसी के बारे में बताते हैं। पीरियड कौन सा कवर किया, मतलब 21-22 की बुक्स थी, 22-23 की बुक्स थी। उसके अलावा ओपिनियन, तो आपके ओपिनियन पैराग्राफ में नाम, इस एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हमने चेक किया और इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ये ये कंपोनेंट हमने चेक करे। हमने खाली कंपोनेंट नहीं, नोट्स टू अकाउंट्स को भी चेक किया। उसके अलावा ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट इस पीरियड से लेके इस पीरियड को कवर करती थी और इन सब के रिगार्डिंग ये है हमारा ओपिनियन। तो भैया ये रहेगा आपका ओपिनियन पैराग्राफ का कंटेंट, राइट। चलिए sir, in considering the qualitative aspects of the entity's accounting practice. Qualitative aspects of accounting practice कौन से होते हैं सर? देखो आपके अकाउंटिंग पॉलिसी, अकाउंटिंग के अंदर ना जब कोई भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई जाती हैं उसके अंदर कुछ क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स होते हैं। क्वालिटेटिव एस्पेक्ट मतलब जो उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की क्वालिटी को बताते हैं कैसी रहेंगी, ठीक है सर। देखो कुछ चीज़ें होती, चलो जब पहले क्वेश्चन पढ़ लेती हूँ फिर समझाती हूँ। In considering the qualitative aspect of the entity's accounting practice, the auditor shall become aware of the possible biasness in the management judgment. The auditor may consider that the lack of neutrality together with the incorrect misstatement cause the financial statement to be material misstated. <sighs> Explain and analyze the indications of lack of neutrality with the example of whatever required. Sir पहले तो ये समझिए क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स क्या होते हैं। सर वो एस्पेक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की क्वालिटी को डिफाइन करते हैं। सर देखो वैसे तो जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनते हैं वो एज पर एएस बनते हैं, एज पर लॉज बनते हैं, लेकिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की कुछ आइटम्स ऐसे होती हैं जहाँ पे ना एग्जैक्ट एएस के अकॉर्डिंग नहीं बनते, वहाँ पे एस्टिमेशंस, जहाँ पे जजमेंट इन्वॉल्व होती हैं। तो भैया क्वालिटी कैसी रहेगी ये डिपेंड करता है एस्टिमेशंस ऑफ जजमेंट के ऊपर, एस्टिमेशन एंड जजमेंट्स के ऊपर। क्योंकि देखो एएस तो सब फॉलो करेंगे, लेकिन जजमेंट किसने अच्छी लगाई है, किसने ज़्यादा रेलिवेंट लगाई है, एस्टिमेशंस किसने ज़्यादा रेलिवेंट बनाए हैं, ये उसकी क्वालिटी को डिफाइन करते हैं। तो जब भी क्वालिटी चेक करते हो तो आप क्या देखते हो कि भैया एस्टिमेशंस जो बने वो सब बने वो अप्रोप्रिएट बने हैं या फिर इनको बनाते हुए मैनेजमेंट बायस था, क्योंकि इन सारे एरियाज के अंदर रिस्क ज़्यादा होता है क्योंकि मैनेजमेंट यहाँ पे बायस हो सकता है, ठीक है सर। तो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट चेक करते हुए हम देखते हैं कि मैनेजमेंट ने जितने भी जजमेंट्स और एस्टिमेशंस बनाए हैं वो अप्रोप्रिएट थे कि नहीं थे, कहीं इनको बनाते हुए वो, वो बायस तो नहीं था। अब बायस था कि नहीं था इसके रिगार्डिंग इंडिकेटर्स कौन कौन से हैं सर?
Sir indicator of management biasness सबसे पहले आता है कि भैया बायसनेस इन मेकिंग एस्टिमेशंस, अगर आपको लगता है कि एस्टिमेशंस बनाते हुए बायसनेस था, मतलब सर बैड डेट्स के अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग बैड डेट्स का प्रोविजन बनना चाहिए था पाँच परसेंट, मैनेजमेंट ने बना रखा है दस परसेंट। सर देखो पाँच का छः होता ना या चार होता समझ में आता, लेकिन इतना डिफरेंस तो नहीं होना चाहिए। सेलेक्टिव करेक्शन, सेलेक्टिव करेक्शन का क्या मतलब है सर? बेसिकली क्या होता है ऑडिट का, अगर हम पूरा प्रोसीजर देखें, ऑडिटर आता है, ऑडिटर आता है, चेकिंग करता है, ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करके ऑडिट एविडेंस लेता है। ऑडिट एविडेंस लेता है कि भैया मटीरियल मिसस्टेटमेंट कौन कौन सी है, जितनी भी गलतियां हमें मिलती है, जितनी भी मटीरियल मिसस्टेटमेंट मिलती है, ऑडिटर क्या करता है उन सारी मिसस्टेटमेंट्स को उठाता है, इकट्ठा करता है और सबको लेके जाके मैनेजमेंट को दे देता है कि भाई देख आपके अंदर ये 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 गलतियाँ थी, इनको ठीक कर लो। अब आप लेके गए थे पचास गलतियाँ, मैनेजमेंट ने खाली बीस ठीक करी, तो इसको बोलते हैं सेलेक्टिव करेक्शन। अब मैनेजमेंट ने बोला कि नहीं नहीं बस यही बीस गलतियां, बाकी तो सब सही है। तो अगर मैनेजमेंट सेलेक्टिव करेक्टनेस कर रहा है तो ये भी इंडिकेट कर रहा है कि शायद मैनेजमेंट बायस था। उसके अलावा आपका ऐसे फाइव फोर्टी, सर फाइव फोर्टी किस चीज़ के बारे में बात करता है? फाइव फोर्टी बात करता है एस्टिमेशंस को कैसे चेक करना है, जजमेंट्स को कैसे चेक करना है। तो ऐसे फाइव फोर्टी के अंदर भी हम देखते हैं कि कौन कौन से सिचुएशंस हैं जो बायसनेस को दिखा रहे हैं। ठीक है सर, आप पेपर के अंदर इसका रेफरेंस दे देना बहुत है। तो these are the three areas जहां से हमें मैनेजमेंट के बायसनेस का इंडिकेशन मिल सकता है। Clear sir? Right. Next है discuss the objective of auditor as per the standards on auditing. Discuss the objective of auditor as per the standards on auditing five seven zero five. Modify an opinion on independence auditors report. Sir पाँच सौ seven, I am sorry, seven zero five किस चीज़ के बारे में बात करता है? मॉडिफिकेशन के बारे में कि भैया किस केस के अंदर हमें मॉडिफिकेशन देनी है, राइट। तो भैया सात सौ पाँच के अंदर ऑडिटर का बेसिक ऑब्जेक्टिव रहता है कि भैया अगर उसके पास ऑडिट एविडेंस है उस सिचुएशन में वो सही ओपिनियन दे कि ऑडिट एविडेंस है कि मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा रीड करते हैं, थोड़ा बेटर तरीके से आप समझ पाओगे। इसके लिए मैं आपको लेके जा रही हूँ, प्लीज़ इसको मार्क कर लेना, बिकॉज ये क्वेश्चन इज समथिंग जिसके अंदर आपको लिखते हुए में भी अच्छे वर्ड्स ना मिले, राइट। जैसे मुझे अभी एक्सप्लेन करते हुए नहीं मिले, कभी गलती हो जाए तो एक्सेप्ट करने में प्रॉब्लम है नहीं। दिस इज इंपॉर्टेंट, मार्क कर लो, ठीक है। पैरा फाइव सेवन टू, अच्छा चलो सुन लो, चलो ध्यान से समझाती हूँ, चलो ध्यान से सुनना, कहाँ पूरा ऊपर जाओगे। सर सेवन जीरो फाइव, सेवन जीरो फाइव बेसिकली बात करता है मॉडिफिकेशन के बारे में। सात सौ पाँच ने ये बताया कि मॉडिफिकेशन कब कब देनी है। तो सेवन जीरो फाइव के अंदर उसने बोला ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव है कि वो मॉडिफाई ओपिनियन प्रोवाइड करे जब वो अप्रोप्रिएट मॉडिफाई ओपिनियन प्रोवाइड करे, जब पहला केस जब उसके पास ऑडिट एविडेंस है और उस एविडेंस के बेसिस पे उसने कंक्लूड किया कि financial statements are not free from material misstatement, ठीक है। दूसरा, सर 705 का ऑब्जेक्टिव है कि ऑडिटर अप्रोप्रिएट मॉडिफिकेशन प्रोवाइड करे दो केसेस के अंदर। कौन से दो केस हैं? पहला कि जब ऑडिट एविडेंस है और उसके बेसिस पर ऑडिटर कंक्लूड करे कि financial statements are not free from material misstatement, ठीक है सर। या दूसरा केस कि auditor don't have sufficient appropriate audit evidence to say whether financial statements are free from material misstatement और नॉट, ठीक है। तो इन सिचुएशन के ऊपर ऑडिटर सही मॉडिफिकेशन प्रोवाइड करे, ये ऑब्जेक्टिव है आपके 705 का। राइट सर, चलिए नेक्स्ट है discuss the factor affecting the decisions of auditors regarding which type of modification opinion is appropriate. Sir मुझे ये क्वेश्चन ना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि बच्चे ना ये क्वेश्चन पढ़ के चले जाते हैं, वो ध्यान ही नहीं देते। बट इस क्वेश्चन क्या था सर? क्वेश्चन क्या है? Discuss the factor affecting the decisions of auditors regarding which type of the modification opinion is appropriate. Sir इसने ये नहीं पूछा कि किस केस के अंदर मॉडिफिकेशन देना अप्रोप्रिएट रहेगा, उसने पूछा कि किस केस के अंदर कौन सा मॉडिफिकेशन देना अप्रोप्रिएट रहेगा। दोनों में बातों में डिफरेंस है। सर क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, क्वेश्चन में वर्ड प्ले है। सर देखो क्वेश्चन बात कर, क्वेश्चन ने ये नहीं बोला, बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा क्वेश्चन पूछा गया है क्या कि किन किस केस के अंदर हम मॉडिफिकेशन देते हैं, लेकिन क्वेश्चन है क्या कि भैया कौन सा मॉडिफिकेशन देना है। देखो मॉडिफिकेशन तीन तरह का होता है, क्वालिफाइड, एडवर्स और डिस्क्लेमर। तो क्वेश्चन है कि इसमें से कौन से वाला मॉडिफिकेशन दोगे, which type of the modification is required, ये डिसाइड करना है। बात समझ पाए? अब कौन सा मॉडिफिकेशन दोगे ये डिपेंड करेगा दो चीजों पे। पहला क्या, मिसस्टेटमेंट। मिसस्टेटमेंट मटीरियल है या फिर मटीरियल प्लस परवेसिव है, राइट। दूसरा ऑडिट एविडेंस है या नहीं है। इन दो चीजों पे डिपेंड करेगा कि हमें कौन सा टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन देना। क्वेश्चन ये नहीं था कि मॉडिफिकेशन कब देना अप्रोप्रिएट रहेगा, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन कि भाई which type of the modification देना इज अप्रोप्रिएट, राइट। नेक्स्ट है the auditor shall evaluate whether the financial statements are preparing in all material aspect in accordance with the requirement of the applicable financial reporting framework. This evaluation shall include consideration of the qualitative aspect of entity accounting practice, including the indication of the possible minus of the management judgment. Discuss stating the clearly qualitative aspect of entities accounting practice. Although इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया कि क्वालिटेटिव एस्पेक्ट होते क्या क्या है, लेकिन फिर भी सुन लो।
Sir qualitative aspect of accounting practice के अंदर क्या आता है, जितनी भी मैनेजमेंट की जजमेंट्स हैं about amount and disclosures, right. उसके अलावा भैया ऐसा कोई इंडिकेशन कि मैनेजमेंट बायस तो नहीं था, अगर बायस था तो वो भी उसकी क्वालिटी को कम कर देगा। उसके अलावा से जितने भी क्वालिटेटिव एस्पेक्ट होते हैं उन सारे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स को ऑडिटर टीसीडब्ल्यूजी के साथ डिस्कस करता है कि भाई देख यहाँ पे ना मैनेजमेंट का एस्टिमेशन गलत थे, तो 260 के अंदर भी हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं qualitative aspect with the TCWG. Clear? तो जब भी ये आए कि what is the qualitative aspect, तो इन तीन पॉइंट्स को लिख के आओगे, 260 का रेफरेंस पक्का देख के आओगे। क्लियर? क्वालिटेटिव एस्पेक्ट क्या होता है ये तो समझ में आया ना, ऐसे एस्पेक्ट जो क्वालिटी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की क्वालिटी को डिफाइन करते हैं, है ना, और मेनली ये रहती हैं जजमेंट्स। नेक्स्ट है द लास्ट क्वेश्चन है, the auditor shall form an opinion on whether the financial statements are prepare in all material aspect in accordance with the applicable financial reporting framework. Explain. The auditor shall form an opinion, auditor को ओपिनियन फ्रेम करना होता है on which whether the financial statements are preparing, बनाई गई हैं in all material aspects in accordance with applicable financial reporting framework. It's a good question, read करके जाना, ये वो वाला क्वेश्चन है जिसमें बच्चे गप्पे मार के आएंगे, ठीक है सर। ये मैं आपको स्टडी से ही करवाऊंगी रीड, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा लिखा गया है। क्वेश्चन क्या था सर? क्वेश्चन है, in order to form an opinion, the auditor shall conclude as to whether the financial statement auditor has obtained reasonable assurance whether the financial statement as a whole are free from the material misstatement debt due to the fraud and the error. तो इसके रिगार्डिंग ऑडिटर को क्या क्या कंक्लूड करना पड़ता है कि financial statement free from material misstatement है कि नहीं है, वो देखेगा। उसके बाद सफिशिएंट एविडेंस थे कि नहीं थे। दूसरा देखेगा whether the incorrect misstatements are material. Incorrect misstatements का क्या मतलब है सर? जैसे मैंने आपको बोला 440 के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, सारे मिसस्टेटमेंट्स को उठा के मैनेजमेंट के पास ले जाते हैं। अब मैनेजमेंट को बोलते हैं ठीक कर दो, मैनेजमेंट ने जो ठीक कर दी वो तो मिसस्टेटमेंट्स बची ही नहीं, जो उसको ठीक नहीं की उनको हम बोलते हैं इनकरेक्ट मिसस्टेटमेंट्स। लास्ट में हमारा ओपिनियन क्या जाएगा वो डिपेंड करता है इनकरेक्ट मिसस्टेटमेंट्स के ऊपर कि वो मटीरियल है कि नहीं थी, ठीक है। लास्ट है इवैल्यूएशन। यहाँ पे द इवैल्यूएशन का मतलब है कि ऑडिटर को कुछ चीज़ों के बारे में इवैल्यूएट करना पड़ता है, क्या कि financial statement as per F R F बनी है कि नहीं बनी। दूसरा, मैनेजमेंट अपने एस्टिमेशंस लगाते हुए बायस तो नहीं था। तो these are the two evaluation जो ऑडिटर को करना पड़ता है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से फ्री, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर ओपिनियन देते हुए ऑडिटर को इन तीन चीज़ों के बारे में कंक्लूजन करना पड़ता है। पेपर के अंदर ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है जो अभी पूछा गया। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आ सकता है कि ओपिनियन फ्रेम करते हुए ऑडिटर क्या क्या चीज़ें कंक्लूड करता है। तो इन तीन चीज़ों को कंक्लूड करके वो अपना ओपिनियन फ्रेम करता है। राइट सर, क्लियर? देख एक और क्वेश्चन बन सकता है द इवैल्यूएशन, कि भैया द इवैल्यूएशन में क्या क्या इंक्लूड होता है।
इवैल्यूएशन दो चीज़ होती है कि एफ आर एफ के अकॉर्डिंग बनी है कि नहीं बने और मैनेजमेंट बायस तो नहीं था। क्लियर बात समझ में? तो देख लेना पेपर में स्पेशल इवैल्यूएशन पूछा गया है या फिर द इवैल्यूएशन पूछा गया है, दो अलग अलग क्वेश्चन है, राइट। चलिए सर, ये था हमारा चैप्टर नंबर 11। अब जल्दी से आ जाते हैं हमारे चैप्टर नंबर 12 पे, राइट। एक सेकेंड, हाँ जी सर, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा chapter number 12, it is the audit of the bank, right. जल्दी से क्वेश्चंस पे आ जाते हैं, इसमें छः ही क्वेश्चन है, फटाफट हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले the function of the banking industry in India is regulated by the RBI which act which act as the central bank of a country, explain. Sir हमारे यहाँ पे जो भी बैंकिंग को रेगुलेट करते हैं कौन सी अथॉरिटी करती है? आरबीआई, राइट। इसके फंक्शंस क्या क्या हैं सर आरबीआई के? करेंसी इशू करना, सारे बैंक्स को रेगुलेट करना, ठीक है। अगर कल कंट्री को भी पैसे चाहिए, अगर इंडिया को पैसे चाहिए तो सरकार कहाँ से लेती है? आरबीआई से। किसी बैंक को पैसे चाहिए कहाँ से लेती है? आरबीआई से। सर कोई भी बैंक नहीं काम कर सकता विदाउट आरबीआई के लाइसेंस, तो बैंक को काम करने से पहले आरबीआई से लाइसेंस देना पड़ता है। इंडिया के अंदर जितना भी करेंसी जनरेट किया जाता है उसको रेगुलेट किया जाता है, सब कौन करता है सर? आरबीआई, ठीक है। तो फंक्शंस क्या क्या हैं? Developing and serving the India का फाइनेंशियल सिस्टम को मैनेज करना, करेंसी को इशू करना और उसको रेगुलेट करना, बैंक और गवर्नमेंट के लिए एज ए बैंक काम करना, लाइसेंस देती है बैंक को सो that वो नई ब्रांच खोल सके। क्लियर सर? तो these are the main functions of RBI. Sir paper के अंदर आए रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन सी है? This is RBI. आए कि रेगुलेटरी एक्ट कौन सा है? तो सर एक्ट है banking regulatory act. Clear? Act or regulations uh, and authority are the two different things. Act and authorities difference, right? Next question है, the engagement team should hold discussion to gain better understanding of the banking environment, including internal control, also to assess the position for the material misstatement of the financial statement. All this discussion should be appropriate document for the further reference. Explain. Sir, और बैंक ऑडिट का एक बहुत मेजर फंक्शन जो रहता है वो ये रहता है कि सर पूरी टीम, मतलब जो ऑडिट टीम है वो बैठ के कुछ चीज़ें डिस्कस करती हैं प्रॉपर ऑडिट प्लान करने से पहले। तो सर क्या क्या डिस्कशंस किए जाते हैं? बेसिकली जो डिस्कशंस किए जाते हैं वो किए जाते हैं सर टीम बैठ के, सारा जी सीनियर जूनियर सब बैठ के डिस्कस कर लेते हैं कि भैया बैंकिंग के अंदर कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे एरर होने के चांसेस ज़्यादा हैं, पिछले साल कौन कौन सी एरर्स मिली थी हमें, उसके अलावा एरर के अलावा कहाँ पे फ्रॉड होने के चांसेस हैं। सर देखो मिस स्टेटमेंट दो तरह की हो सकती है, तो एरर या फिर फ्रॉड, ठीक है। तो कहाँ पे एरर के चांसेस ज़्यादा हैं, कहाँ पे फ्रॉड के चांसेस ज़्यादा हैं, उसके अलावा कौन कौन से रिस्क है और कैसे रिस्क हैं उसके बारे में डिस्कस किया जाता है। और ये डिस्कस किया जाता है कि भैया हमें किस किस एरिया में अपने प्रोफेशनल, वैसे तो ऑडिट करते हुए हमें अपने प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को मेंटेन करने की नीड होती है, तो उसके रिगार्डिंग डिस्कशन होता है। सीनियर्स बेसिकली जूनियर को बताते हैं कि भैया इन इन चीज़ों के regarding you had to be alert, अपने प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। उसके अलावा indication of the risk of material misstatement कि भैया कौन कौन से इंडिकेटर्स हैं, ठीक है, रिस्की एरियाज कौन से हैं, फ्रॉड कहाँ पे होने के चांसेस ज़्यादा हैं, उसके अलावा पिछले साल कौन कौन सी गलतियाँ हुई थी, कौन कौन सी एरर थी, उसके अलावा कौन कौन से रिस्क के इंडिकेटर्स हैं and type of the risk कौन कौन से, उनके इम्पैक्ट क्या रहेंगे। उसके अलावा रहता है सब कि प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को मेंटेन करने का नीड है, ठीक है सर। ये सारा डिस्कशन किया जाता है, इसका डॉक्यूमेंट रखा जाता है। ये ना सिर्फ करंट ईयर के ऑडिट में हेल्प करता है, नेक्स्ट ईयर भी जब आप बैंक के ऑडिट पे जाओगे तो उन्हीं डिस्कशन के बेसिस पे अपना काम शुरू करोगे। इसके एडवांटेज क्या है सर, इससे पूरी नीड, पूरी टीम को पहले ही पता चल जाता है कि भैया एरर कहाँ पे है, फ्रॉड कहाँ पे है, रिस्क कौन कौन से हैं, तो इंपॉर्टेंट एरियाज को प्रेशर दिया जाता है, उसको ध्यान से चेक किया जाता है सर। नेक्स्ट ईयर ऑडिट करते हुए पता चलता है। उसके अलावा हमें पता चलता है कि भैया कौन से एरियाज के रिगार्डिंग हमारे क्या ऑडिट प्रोसीजर होने चाहिए, राइट सर। शॉर्ट नोट आएगा तो लिख लोगे ना इसके रिगार्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write a short note on the reversal of income under the bank audit. इसका क्या मतलब है सर? देखो, इंडिया बैंकिंग के अंदर एक कॉन्सेप्ट है एनपीए। एनपीए मतलब वो एसेट्स जो अब इनकम जनरेट नहीं करती। मान लीजिए बैंक ने एडवांस दिए, अब एडवांस दिए तो उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलना चाहिए, प्रिंसिपल मिलना चाहिए। मान लीजिए सामने वाला डिफॉल्ट कर गया, इंटरेस्ट नहीं दे रहा, प्रिंसिपल नहीं दे रहा, तो वो एसेट्स क्या बन जाती हैं सर? एनपीए, ठीक है। अब एक बात बता, एनपीए बनने का एक क्राइटेरिया होता है। अब बेसिकली रहता है नाइन्टी डेज। नाइन्टी डेज मतलब ड्यू डेट थी तीस तारीख को पेमेंट आनी चाहिए थी इंटरेस्ट की, उसके नाइन्टी डेज तक पेमेंट ना आए, ड्यू डेट आ गई, उसके नाइन्टी डेज भी क्रॉस आ गए, पेमेंट नहीं आई, तो जर्नली वो क्या बन जाते हैं सर? एनपीए, ठीक है। एनपीए के केस में क्या होता है, अब एन जर्नली हम अकाउंटिंग कैसे करते हैं, अक्रूवल बेसिस पे, ठीक है। बैंकिंग के अंदर भी अक्रूवल होता है, लेकिन जो एनपीएस बन जाते हैं ना उनके ऊपर हम अक्रूवल नहीं, उनके ऊपर हम कैश सिस्टम लगा देते हैं, मतलब इनकम बुक करते हैं जब हम एक्चुअल में रिसीव हो जाती है, ठीक है। लेकिन एक बात बताओ, <coughs> जैसे मान ली फर्स्ट इंस्टॉलमेंट थी आ गई, दूसरी इंस्टॉलमेंट थी आ गई, तीसरी इंस्टॉलमेंट का डेट आया लेकिन नहीं आई, नाइन्टी डेज क्रॉस हो गए, वो बन गई एनपीए। लेकिन एक बात बताओ, थर्ड इन जब तक नहीं आई थी उससे पहले तो वो एनपीए नहीं था, तब तक तो नॉर्मल था, तो उसकी इनकम तो अक्रूवल बेसिस पे बुक हो गई होगी, और 90 डेज के बीच में भी कोई इंस्टॉलमेंट बची होगी तो एनपीए तो तक बना नहीं था जब तक 90 डेज क्रॉस नहीं हो जाते। और यहाँ पे कोई अगर इंस्टॉलमेंट आउटस्टैंडिंग हो जाती है तो उसको तो बुक कर लिया होगा अक्रूवल बेसिस पे।
राइट, क्योंकि एनपीए बनने के बाद कैश बेसिस पे बुक करते हैं ना, तो भैया बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर ये है कि अगर कोई एनपीए बन गया तो एनपीए बनने से पहले तो नॉर्मल था, तो अक्रूअल बेसिस पे अगर आपने कोई इनकम बुक कर ली और वो इनकम नहीं आई तो आपको क्या करना पड़ता है, उसको रिवर्सल, आप वापस रिवर्स कर दो, ठीक है, आप रिवर्स करते हो। इसके अलावा एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पे आता है, that is memorandum account. Memorandum account क्या है सर? देखो एनपीए बनने के बाद वैसे तो अब इनकम बुक की जाएगी कैश बेसिस पे, लेकिन अगर बैंक चाहे तो सिर्फ अपने नॉलेज के लिए एक अलग से अकाउंट बना सकता है, मेमोरेंडम अकाउंट। इसमें क्या होगा, एनपीए के ऊपर जितनी भी अक्रूअल इनकम है उसको अलग से बुक करता रहेगा, इनकम में इंक्लूड नहीं करेगा, अलग से एक अकाउंट बना देगा मेमोरेंडम अकाउंट, वहाँ पे बस अपने नॉलेज के लिए रख लेगा, अच्छा इतना इनकम ड्यू हो गया जो आया नहीं है, ठीक है sir. This is the reversal of income, कि एनपीए बनने से पहले अगर कोई इनकम था जो नॉर्मल मतलब अक्रूअल बेसिस पे बुक कर लिया गया था लेकिन नहीं रिसीव हुआ तो उसको आप रिवर्स कर दो। क्लियर? नेक्स्ट है what is the general requirement of the effective risk management system of bank. Sir bank के अंदर risk assessment, risk management systems are very important, और एक इफेक्टिव <coughs> रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम तब बोला जाएगा अगर उसके अंदर कुछ पांच चीज़ें हों। पहली चीज़ सर टीसीडब्ल्यूजी का प्रॉपर इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, वो डिसीजंस के अंदर इन्वॉल्व होनी चाहिए, मतलब वो ओवरसाइट कर रही हो कि काम किस तरीके से हो रहा हो। दूसरा impact of the risk, sir risk management system मतलब वो देखे कि कौन कौन से रिस्क है और इनका क्या क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। अब खाली इम्पैक्ट का तो फ़ायदा नहीं है, उसके ऊपर कंट्रोल भी होना चाहिए, अच्छा ये रिस्क है, इसका ये इम्पैक्ट पड़ेगा, ये आइडेंटिफाई कर सके। दूसरा कंट्रोल एक्टिविटीज़ कि भैया अगर ये रिस्क है तो उसको किस तरीके से कंट्रोल किया जाए। लास्ट इज मॉनिटरिंग, खाली कंट्रोल एक्टिविटी लगा के छोड़ थोड़ी ना दोगे, मॉनिटर भी तो करोगे कंट्रोल एक्टिविटी ठीक से चल रही है कि नहीं चल रही। एंड लास्ट है इन्फॉर्मेशन सिस्टम कि भैया सही इन्फॉर्मेशन सही पर्सन पे सही टाइम पे पहुंच पा रही है कि नहीं पहुंच पा रही। तो these are the five element of the risk management system in banks. एक इफेक्टिव रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम तब बनेगा अगर उसके अंदर ये पांच एलिमेंट होंगे, इफेक्टिवली वर्क कर रहे होंगे तो ही, ठीक है सर। हम्म, नेक्स्ट है explain the audit approach you would be follow, you would follow to check the operating expenditure of a bank. कि भैया बैंक्स के जो ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर्स है उनको कैसे चेक करोगे। ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर जैसे इंटरेस्ट अगर पे करना पड़ रहा है, हमें सैलरी पे करनी पड़ रही है, तो these are the operating expenditures. Operating expenditure को कैसे चेक करोगे सर? सबसे पहले देखोगे उनके ऊपर प्रॉपर इंटरनल कंट्रोल है कि नहीं है, मतलब ऑपरेटिंग में आ गया जैसे इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, सैलरीज है, तो दी बैंक के रेंट है, दीज आर द ऑपरेटिंग, वो एक्टिविटीज जो बैंक को चलाने के लिए की जाती है। <coughs> उनको कैसे चेक करोगे? बेसिकली तीन चीज़ें की जाती हैं। इंटरनल कंट्रोल चेक किए जाते हैं कि भैया प्रॉपर इंटरनल कंट्रोल है कि नहीं है। दूसरा ऑथोराइजेशन कि भैया जो एक्सपेंडिचर सेंक्शन कर रहे हैं उसके पास अथॉरिटी है भी कि नहीं है। सैप, सैप ये लगाया जाता है कि पिछले एक्सपेंडिचर को, पिछले साल के, पिछले महीने के एक्सपेंडिचर्स को करंट ईयर से मैनेज किया जाता है। Last is any divergent trends. SAP लगाते हुए अगर कुछ बहुत दिखता है कि भाई पिछली बार मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी का बिल था दस हज़ार, इस बार आ रहा है पच्चीस हज़ार, तो भाई एकदम से इतना चेंज क्यों आ गया। तो these are the three main areas, three type of the audit procedure जो हम लगाते हैं, internal control, SAP and any divergent trends. मतलब ऐसा कोई ट्रेंड जो पहले नहीं था, मतलब कुछ इंडिकेट कर रहे हैं कि शायद यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। तो these are the three procedure indicating the operating expenditure. ठीक है सर। अच्छा एक और क्वेश्चन करवाती हूँ, प्रोविजन और कंटीजेंसी को चेक कैसे करोगे सर? कंप्लायंस देखोगे कि एज पर कंप्लायंस प्रोविजंस बने हैं कि बने, जो प्रोविजंस बनाए हैं वो मैनेजमेंट ने बैंक ने कंप्यूट कैसे किए हैं, और डब्ल्यू आर लोगे मैनेजमेंट से कि उन्होंने सारे के सारे प्रोविजंस बनाए हैं कि नहीं बनाए as per the RBI guidelines, right sir. Last question, the auditor should examine the efficiency of various internal control over the advance to determine the NTE or substantive procedure. Explain this statement. Sir देखो, सबसे पहले हम इंटरनल कंट्रोल चेक करते हैं। हम इंटरनल कंट्रोल क्यों चेक करते हैं? ताकि हम ये डिसाइड कर सकें कि हमें काम कितना करना है, कितनी चेकिंग करनी है, कितने हमें सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स करने हैं। तो कौन कौन से इंटरनल कंट्रोल है जो एडवांसेस के ऊपर लगाए जाते हैं सर? अगर एडवांसेस की मैं बात करूँ, उसके ऊपर कौन कौन से कंट्रोल्स लगाए जाते हैं? एक second, these are the controls. अच्छा, ये कंट्रोल याद करने का बेस्ट तरीका क्या है? पहले तो ये देख, एडवांस दिया है, देख सबसे पहले तो ये देखना होगा कि जिस बंदे को एडवांस दिया है उसको एडवांस देने से पहले प्रॉपर क्रेडिटेबिलिटी चेक करिए कि नहीं करिए, कि उस बंदे को इतना एडवांस देना चाहिए था कि नहीं देना चाहिए था। एडवांस दे दिया तो देने से पहले प्रॉपर सेंक्शन लिया कि नहीं लिया, सारे पेपर्स इशू करें कि नहीं करें। उसके बाद एडवांस देते हुए एक सिक्योरिटी ली होगी, तो भैया सिक्योरिटी हमेशा क्या होता है, मान लीजिए पचास लाख का लोन दे रहे हो तो एटलीस्ट सत्तर लाख का सिक्योरिटी लेते हो, तो प्रॉपर मार्जिन है कि नहीं है, वो सिक्योरिटी के ऊपर कंट्रोल है कि नहीं है, और वो बैंक के नाम पे रजिस्टर हुआ है कि नहीं हुआ, और अगर गुड्स का पोजेशन है तो वो ठीक से रखे गए हैं कि नहीं रखे गए, ऐसा तो नहीं है बैंक के एम्प्लॉय उसको यूज़ कर रहे हैं। ठीक है सर। उसके अलावा और क्या कंट्रोल हो गए सर, अगर डीपी इशू किया है, <clears throat> अगर सीसी लिमिट इशू करी है, तो वो सब कुछ as per the rules and regulation है कि नहीं है। उसके अलावा सारे के सारे एडवांसेस अप्रोप्रिएट तरीके से उनसे पैसे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, अगर नहीं आ रहे तो उसके ऊपर एनपीए बनाया है कि नहीं बनाया। ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट एडवांसेस है सबको देखो कि सब ऑपरेटिंग है कि नहीं है, बिकॉज अगर नहीं है तो उनके ऊपर क्या बनेगा सर, एनपीए। एनपीए बनेगा तो क्या बनेगा, प्रोविजन। सर एनपीए बनता है तो एनपीए का बेसिक इफेक्ट क्या जाता है सर, एक तो उसका प्रोविजन बनना होता है, दूसरी चीज़ जितनी भी इनकम होगी उसको क्या करना पड़ता है, रिवर्सल। तो these are the basic thing. तो आपको चेक करना पड़ेगा कि सारे के सारे एडवांसेस को प्रॉपर तरीके से चेक किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, कि वो ऑपरेटिंग है कि नहीं है, बिकॉज अगर नहीं है तो उनका प्रोविजन बनना चाहिए था, इनकम रिवर्ट होनी चाहिए थी, राइट सर। उसके अलावा जितनी भी बैंकिंग रेगुलेशंस हैं उन सब के साथ कंप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो these are the basic internal control over the What advances. सब बहुत अच्छे क्वेश्चन थे, फटाफट हो गए, राइट। चलिए ये था हमारा बैंकिंग। अब एक काम करते हैं, अब हमारे पास दो चैप्टर बचे हैं, chapter number 13 and chapter number 9। तो जल्दी से हम अपना चैप्टर नंबर 13 कवर कर लेते हैं। एक काम करते हैं, एक ब्रेक ले लेते हैं 15 मिनट का, उसके बाद हम बचे हुए दो चैप्टर कवर करेंगे, ठीक है। 5 मिनट का, सॉरी 15 मिनट का तो बहुत लंबा हो गया, 5 मिनट के ब्रेक के बाद मिलते हैं, राइट। चलिए।